एक मनों की देह, एक मनों का शरीर, मनुष्य की जो देह है, मनों का जो शरीर है, ये बड़ा विचित्र शरीर है पाप, साप और आग, इन तीन चीजों से बच कर जो निकल जाता है, समझ लो वो जिन्दगी के एक पड़ा उपर, उपर की और बढ़ जाता है मनुष्य का शरीर मिल जाता है, पाप कर्म थोड़ा ज़्यादा होने लगता है पाप, साप और आग इससे थोड़ी सी दूरी बना कर रखिए अगर मनों की दे मिल जाए, मनुष्य का शरीर मिल जाए तो प्रयास यह करिएगा कि हम इस शरीर के द्वारा किसी का दिल ना दुखाए हम इस शरीर के द्वारा कोई गलत कारे ना करे मानव की जो देह ये पाप कर्म में लिप्त नाओ इसका स्मरणड है अगर ये मानव की देह पाप कर्म में लिप्त होती है तो फिर मानव का शरीर मिलना बेकार है पाप से आग से और सांप से बचने का प्रयास को है झालना बास्ट लग सांप सांप से लग है ये दोस्त राइकार बेका को हाप बाइब का बहुंस झाल झाल